पाकिस्तान में खेलेगी टीम इंडिया ICC ने लगा दी फैसले पर मुहर रोहित विराट, स्काई जाएंगे लाहोर 1996 से अपनी सरजमी पर एक ICC इवेंट की मेजबानी को तरस रहे पाकिस्तान को जिस फैसले के इंतजार था, वो फैसला आखिरकार आप पहुचा है आपको बता दें कि पाकिस्तान में होने वाली चैंपियन्स ट्रॉफी 2025 के स्केडूल को अब क्रिकेट की सुप्रीम बॉड़ी ICC से हरी जंडी मिल गई है और ऐसा कहना है पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज नेटवर्क जियो न्यूज का जियो न्यूज नेटवर्क के हवाले से दावा किया गया है कि ICC चैंपियन्स ट्रॉफी 2025 पाकिस्तान में ही खेली जाएगी टर्नमेंट के स्केडियूल पर ICC ने मुहर लगा दी है यहाँ आपको बता दे कि ICC का इस स्केडियूल पर मुहर लगाना काफी माइने रखता है क्योंकि स्केडियूल के मताबिक भारते टीम भी चैंपियन्स ट्रॉफी में खेलने वाली है वही भारते टीम के तमाम मैच लाहूर में खेले जाने है बता दे कि पाकिसान क्रिकेट बोर्ड ने करीब दो हफते पहले अपना प्रस्ताविट स्केडियूल ICC को भीजा था जिसके तहट 19 फर्वरी से 9 मार्च 2025 तक चैंपियन्स ट्रॉफी का यजिन होगा पाकिसानी मीडिया के मताबिक ICC ने चैंपियन्स ट्रॉफी के प्रस्ताविट स्केडियूल में कोई भी बदलाव नहीं किया है वहीं अब पाकिसान क्रिकेट बोर्ड इसी महीने के अंतर तक टोर्नमेंट में खेलने वाली बाकी 7 टीमों के बोर्ड को ICC द्वारा मंजूर किया गया स्केडियूल भेज देगा पाकिस्तानी मीडिया की रिपोर्ड सकर सही है और अगर ICC द्वारा चैंपियन्स ट्रॉफी के स्केडियूल को वाकई मंजूरी मिल गई है तो एक बात तो साफ है कि 28 साल के बाद पाकिस्तान की सरजमी पर ICC का इवेंट आयोजी जरूर होगा हाला कि टीम इंडिया इसमें शिर्कत करती है या नहीं इसे लेकर अभी भी कुछ नहीं कहा जा सकता गौर्टलवे के एशिया कप 2023 का आयोजन भी पाकिस्तान में होना था लेकिन सुरक्षा कारणों से भारती टीम तब पाकिस्तान नहीं गई थी और BCCI के मना करने के बाद टीम इंडिया के मैचों का आयोजन शिलंका में किया गया था अगर एक बार फिर BCCI चैंप्टिन्स टॉफी में भारती टीम को भेजने में असमर्थता जताती है तो ऐसे में मुम्किन है कि चैंप्टिन्स टॉफी भी एशिया कप की ही तरह हाइबरिड मॉडल में खेली जाएगी जिसके बाद भारती टीम के मैच दुबई में आजजित किये जा सकते हैं आपको बताते कि चैंप्टिन्स टॉफी को वन डे क्रिकेट का मिनी वर्ल्ड कप भी कहा जाता है जिसमें वन डे क्रिकेट की आठ बड़ी टीमें खेलती हैं पाकिस्तान और भारत के लावा इसमें आस्ट्रेलिया, इंग्रेंड, न्यूजिलेंड, साउथ अफ्रीका, बंगलदेश और अफगानिस्तान की टीमें ही सालेंगी लहोर के लावा चैंपियन्स टॉफी के मैचेज, कराची और रावल पिंडी में भी प्रस्तावित किये गए हैं रिपोर्ट की माने तो टीटोटी वर्ल्ड कप के दोरान भी न्यूजियोक में जब भारत और पाकिस्तान का मुकाबला खेला गया था तब भी BCCI से सचिव जैशा और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के द्यक्ष मौसीन नक्वी की चैंपियन्स टॉफी में टीम इंडिया को भीजने के मुद्दे पर बातचीत हुई थी हलाकि तब भी BCCI की तरफ से साफ कर दिया गया था कि पाकिस्तान में भारती क्रिकेट टीम को भेजने का मुद्दा भारत की केंदर सरकार की रजामंदी के बाद ही लिया जा सकता है